कि नवस्कार दोस्तों मैं राजेश्यादवाप सब्सक्राइब करता हूं टीडे लर्णिंग की यूटूब चैनल पर इसके पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने देखा डारेक्शन से रिलेटेट कौन-कौन से कोशन्स पूछे जाते हैं कितने टाइप्स की होते हैं उसक करते हैं पहला जो कोशन है के आपका पहला कोशन यह रहा तो को डिस्प्ले पर आपको दिख रहा अपको दिख रहा हो गा हो घुलोमीटर कि पर नॉर्द नॉर्द के साइट जाती है मैं पिछले वीडियो में आपको बताया हुआ है आपको यहां पे आपको लिंक बिल जाएगा पिछली वीडियो का जिसमें जाके आप बेसिक कंसेप आप क्लियर कर सकते हैं ठीक है उसमें मने बताया है कि इस चीज को फास्ट सॉल्व करने के लिए क्या क्या तरीक आपको अपनाना पड़ेगा सबसे सिंपल सी बात है पूरा दिरेक्शन में जा रहा है और कितना किलोमेटर जा रहा है उस डेटा को आप क्या करिए रफ पॉंट पे लिखती जिए और उसके बाद फटा फट सॉल्व करिए जल्दी से को आप से सॉल्व हो जाएगा ठीक है इसमें क्या लेना अपने को दो किलोमेटर नॉर्थ पहले लेना उसके बाद क्या है तरन टूamb Ведь और राइट है अब यहाँ प्या पूछा है आपसे डाहरेक्शन पूछ runs labour आयए बहूँ सींपल सा कोच्टन से मेह हैं हुआ हैं नॉर्थ में जानाने को फिर कितना नार्थ मेंHS किल्व में चाहि वेलून तो किलकी किल्वं नेयुकंट लेता है वह Hier यह ili और ज़ेन होते हैं कितना दो किलुमेटर से गया हो अगें से औराइट आप इश्ट में जा रहे हुए राइट कितना смотреть यह भी दो किलोमेटर आना है तो फिर उसी के सेम लाइन पर आप आ जाओगे तो यहां पर तो अभी बंदा कहां पर यहां पर यहां पर यहां पर और स्टार्टिंग पॉइंट कौन सा है यह है किसका पूछा है मैंने क्या बोला था डारेक्शन के बेस पर आपसे तीन फेशं और सब्सक्राइबर स्टार्ट्व करते लिए वीच डिरेक्शन इस सी महाँ पर यहां पर तढूर यहां पर。 आप चल्द शुक्राइबर स्कुट्डरिंगे और यहां पर यहां पर उस पर आप दो आप 555-2009-2009, नौर्थ से आप साओ्थ में आ रहे तो फेशंग कोम से डिर्क्षिन में होगा है तो यानि एंसर क्या हो जाएगा आपका यह आपका राइट एंसर और ठीक है टिक है देखिए डायरेक्षिन एंसर समझने में बहुत आसान है और लोग आसान समझ भी लेते हैं लेकिन इसका चुल नहीं समझता है उसके लिए हाड ही हाड होता है। और जल्दवाजी के चक्कर में आअसानी के चक्कर में लोग गलत भी करके आते हैं। और लगता है को shocks के सबस् vikt और से काते हैं। है तो यहां पर उस लड़ीकी का लास्ट का मूवेंट जो चल रहा था उसका फेसिंग का डिरेक्षंट पूछा था तो यहां पर क्या हो जाएगा आपका स्आओथ कुछ लोग को यह लगा कि यह कोशन्स तो दो दो किलमेटर देदर दो किलमेटर उधर है उसके बाद लास्ट का वह है तो इस्ट एंसर आ गया होगा सब का मोस्ट आप मैं बदा रहा हूं कि एट्टी पर्शन लोगों का एंसर जो है इस्ट आ चुका हो रहा होगा ठीक है चलिए आगे चलते हैं अगला कोशन आपके सामने यह रहा ठीक है कोसा न्मबर टू राणी वाज टेन स्टेप तूवर्ड वेस्ट आप यहांपップ वेस्ट में टेन स्ट जा रही है तो इसी वाक्त क्या करते हैं बनाते चलते माल लोग यहां पर रानी है वहां से वह टैने स्टेप कहा जा रही है statut मे कि यहां पर दिया हुए है तो 10 इधर था नेशी कितना था फिर से लवट के नीचे के साइड आ गई है ठीक है तो फार विच डारेक्शन इस सी फेसिंग आप देखो यहां पर पूछ रहा है कि कौन से डारेक्शन में वो फेस कर रहे है देखो सिंपल से बाता पहले वेस्ट में गई वहां से राइट या नहीं कि नौर्थ के साइड ग हुआ साउथ के साइड हुआ तो इसका इंसर का हो जाएगा ओप्सान नंबर और यानि की शाॉथ होगा ठीक है चली वोसे नंबर तीन पे चलते हैं कोसे नंबर तीन आपके इस क्रीन पे रहा देखो, question number 3, इसमें दो type के question पूशे जा चुके हैं आपको, पहले instruction इसका पढ़ लेते हैं, क्या data आपको दिया हुआ, इसके बेस पे question number 3, question number 4, दो आपसे पूशे गया है, क्या पूशा है, रामू walk 2 km toward north, then turn toward his right, रामू क्या करता है, 2 km walk करता है north के side, उसके बात right मुलता है, और 4 km चलता है, अब देखो, यहाँ पे क्या करना है, आपको data, फटा फट, आपको क्या करना है, data को निकलना है, कौन सा data, कि जाना कौन से side है, और मुलना कितना है, तो पहले जो आपको दिय है, वो 2 km north दिया है, यानि 2 km आपको क्या करना है, north में जाना है, then turning लेना है, आपको turn, कौन से side लेना है, पहला right turn लेना है, और 4 km walk करना है, right 4 km, उसके बात क्या है, then again he turn toward his right, again right में, फिर कितना, 4 km, ठीक है, finally turn to his right, और walk 4 km, फिर से वो last में भी उसको 4 walk करना है, ठीक है, एक 4 km जाता है, then turn to his right, right में जाता है, walk करता है, 4 km, again turn right, and walk करता है, 4 km, वो 4-4 km, राइट के side में 3 बार मुलता है, और north में एक बार जाता है, अब इस data को हम लोग बना लेते हैं, पहला, यहां से start किया, 2 km, turn right, 4 km, again turn right, 4 km, यह देखो, यह 2 है, तो 4 जाना था, उसको तो एक्स्टा जाएगा ही न, 4 km, again turn right, and walk 4 km, यह उपर 4 है, तो नीचे भी parallel आ जाएगा, कहां पहुचा, यहां पहुचा, यहां पहुचा, यहां पहुचा, यहां पहु रामु का का सुबत से घर से निकले है, गुमते गुमते यहां से, यहां से, कहां पहुचे, यहां पहुचे, अब पूच रहा है, question का पूच रहा है, question number 3, question number 3 क्या पूचा, now in which direction, रामु is facing, अब बताओ, इधर से वो आ रहे हैं, तो कौन से direction में face करके किया होंगे, तो इसका तो waste हो जाएगा, ठीक है, तीसरे वाले का, चौथे का, how for रामु from starting point, starting point से रामु कौन से कितना दूरी पहे है, अब देखो, starting उनका कहां पहे है, starting उनका था यहां पहे, यह, यह आपका क्या है starting point, और रामु कहां पहे है, यहां पहे है, तो क्या पूचा है, रामु starting point से कौन से डार, कितनी दूरी पहे है, तो यह जो दूरी है, यह वाली, बीच वाली, यह आपको पता करनी है, तो देखो, simple सी बाता है, यह 4 है, तो 2 माइनस हो गया, तो बचा कितना, 2 किलो मेटर, यानि, कि आपका जो answer आएगा, वो क्या हो जाएगा, 2 किलो मेटर, यानि कोशन नमबर 5, यह देखी, यह कोशन बार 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 पूचा जाता है, देखका Department 365 का फीम आपका मेटर, श्रुय में तब तक स्हुर्ट डेटा इसका क्या हो सकता है सिंपल सा बात है कि युद्ध फादर is looking for his child he went 100 मिटर in the west फॉर तरन इक क्या होता है कि खाली आपको सेंटेंस में कैसे घुमा रहा है बोल रहा है कि जाने मुल्ने के पहले वह इतना किलमेटर चल ला है यानि कि चलने के बाद मुढ़ना मुढ़ने के पहले चलना मतलब एक ही हुआ तो कहने का मतलब क्या है पहले वो 100 km जाता है और उसके बाद मुढ़ता है यह फादर is looking for his child he went 100 m to waste पहले वेस्ट में जाता है कितना वेस्ट में जाता है 100 ठीक है और लिखावा है before turning to his left यानि कि इसके बाद उसको पता है कि left ही मोलना है वेस्ट में जाना है 100 km उसके बाद left ही मोलना है उसके पहले वो बल रहा है कि 100 km चल गया left में मोलने के बाद कितना जाना है उसको left में मोलने के बाद उसको 30 जाना है अगें उसके बाद फिर बिफोर तर्निंग तू इस लेप लेफ कर लिया कितना जाना है उसको 40 जाना है जहां पर हो पाउचा अपने भाई के प्लेस पर मतलब उसका भाई वहां पर रहता था बिफोर तर्निंग तू इस लेफ अगें तू लुक फॉर इस चाइल्ड ही एट इस ब्रदर प्लेस 40 मीटर फॉर्टी मीटर फॉर्म दीस पॉइंट ठीक है और उसके बाद फ्रॉम वेयर फ्रॉम वेयर फॉर्म वेयर इवन वन वन नंटें मीटर तू इस नौर्थ बिफोर म नौर्थ में चलता है या नेकी बच्चे से मिला नहीं मिलने के पहले वह और कितना चल चुका था नौर्थ में 110 किलोमेटर चला था अब इसको हम लोग डाइग्राम बना लेते हैं फटा-फट बनाते दो कैसे अंसर आता है यहां पर एक नया चीज आपको सेखने को मिलेग बनाता है इस डाइग्राम से भले दोखो वेस्ट में जाना है आपको कितना तौर सो ठीडर यह हो गया सरो गयो उसके बाद क्या बोला लेफ्ट में लेफ्ट किदर होता है नीचे होता है कितना तीस आपने लेफ्ट में मुल लिया अगेन बोल रहा है लिफ्ट में जाना है कितना चालीस वह भी कर लिया फिर बोलता है जहां कहीं पहुचा है उसका भाई का ये दुकान था भाई का प्लेस यह उपर कितना गया होगा 80 80 and 30 इक्वल टू कितना हो गया 110 हुआ अब यहां पर देखिए यह 100 था 100 में से 40 देखों माइनस हो गया है तो यह कितना बचा है 60 बचेगा यानि यह वाला जो डेटा है वो आपका कितना है यह वाला डेटा आपका साथ है यह वाला 80 है अब पूछ पूछिंट का भूच रहे है है और इस नमीठ इस फादर फ्राम दै स्टार्टिंग पॉइंट अब वह आदमी जो है आपने बच्चे से जहां मिलता है बच्चे से कहा मिला यहां पर मिला और घर कहा पर था ओ यहां पर था चिछे तो पूछ रहा है कि कितने दूरी पर वो मिला है तो सोपने को क्या करना है सौट डिस्टेंस निकालना है यानि की यह वाला डिस्टेंस यह डिस्टेंस कितना होगा आपका यह आपको निकालना है इसके निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा पाइथा गोरस धीरम का आपको यूज करना पड़ेगा सिंप पाइथागोरस थेरी आता है आराम से निकाल सकते हैं तो पाइथागोरस थेरी का फॉर्मॉला क्या होगा अगर मालों C A निकालना है तुमको C A is equal to C A is equal to क्या होता है एबी का square प्लस B C का square ठीक है स्क को आप अप्लाइर को वा अचा दीजिए तो वह हो जाएींगा अंडरूट में हो जाएगा अंडरूट में a b को स्क्वाइर प्लाइस एका स्क्वाइर ठीक है इसको जब हाप सॉल्व करोगे तो यहां तक दिखाई दे रहा है सब को अब वही लोगों हम लोग पूट आउट कर देते हैं अंडर रूट में क्या हो जाएगा 80 का स्क्वाइर प्लस 60 का स्क्वाइर ठीक है तो C A इक्वाल टू क्या होगा 640 360 अंडर रूट में ठीक है इनको एड़ कर दीजिए कितना होगा 00 सिंपल सा 1000 हो जाएगा किसका अंडर रूट में तो C A को अंडर रूट से बाहर निकाल होगे तो कितना हो जाएगा 100 होगा तो यानि यह वाला कितना एंसर आजाएगा इसका एंसर क्या आजाएगा आपका 100 Meter यानि कि अगर 50 क्या हो जाएगा 100 Meter 100 Meter आपके ऑप्शन में है 100 Meter दूसरा वाला ऑप्शन यह आपको देख रहा है 100 Meter राईट एंसर हो जाएगा एक बाद फिर से और हम लोग देखे लेगते हैं प्खेता है ठीक है, he went 100 meter toward west, वो पहले west में जाता है 100 meter before turning to his left, यानि 100 meter जाने के बाद वो left में मोला तो उसी बात को वो बोल रहा है, कि left में मोलने के पहले वो 100 meter चला उसके बाद वो 30 meter हो जाता है before turning to left again ठीक है, फिर उसके बाद फिर से वो 40 meter जाता है, जहां पर देखता है कि उसका father का place रहता है वहां पर भी डूड़ता है, वहां पर भी उसको नहीं मिलता है, यहां पर उसका father का place रहता है वहां पर भी नहीं मिलता है, फिर बोलता है वहां से वो north में निकल जाता है, 110 kilometer 110 kilometer उपर गया, तो वह और जहां हमाँ प whereby इसको पच्चा मिल गया थीक है तो फूप रहा है कि वहाँ बच्चा उसके घर से कितनी दूरी परूंगर यह чो है उसको सौर्ड से बतानी हैं आहीं ना गरकी इसक्वार बता solve किया और answer कितना आगया आपका hundred आया है ठीक है simple साथ पाइथागोरस theory आपको देखो ये reasoning आप कर रहे हो पाइथागोरस theory इतना भी आपको समझने की जुरुत नहीं है simple सी बात है normal जो भी data आपको ये दिया रहेगा आपको लग रहे है वह मैं आपको बता दूँगा कैसे करते हैं for example देखो हमेशा जब भी जो भी एक्जाम आएगा ना most of exam में क्या होता है एक data आपको तीन की टेबल करेगा दूसरी चार का टेबल करेगा answer जो आता है वो पांच की टेबल का आता है अगर यह चार रहेगा यह आट रहेगा यह दोनों डेटा साथ में आपको दिया रहेगा तो एंसर यानि की देश रहेगा माल लो यह 9 है 12 है तो यह कितना आएगा 15 है अब यहीं बाला डेटा आप उठाके देख लिए एक असी ता एक साट ता यानिकी यह साट यह असी तो एंसर कितना आया सो यह तरीका कोई नहीं बताएगा वोस्ट और इक्जाम में आपको यही डेटा से पूछा जाता है यह डेटा एक डेटा दो डेटा आपको दिया रहेगा तीसरा डेटा आपको हमेरे साइसी की टेबल में आएगा खाली यह ध्यान रखन जलिए जल दा अगले कोशन पर कोशन नमबर 6 पर हम लोग विशन नमबर 6 आपके सामने यह रहा डिस्प्लेट पर आप लोग कोशन को एक बार रीड करिए तब तक मैं इसको रफ करते तो ठीक है चलिए फटा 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 पलो कोशन रीड करिए चले कुछन नंबर 6 था एक्स एन वाई ये दखो ये बहुत ही जिंबल है एक्स और वाई स्टार्ट वाउक फ्राम पॉइंट जीरो यानि यह लोग क्या बोल रहा है यह जीरो पॉइंट है ना यहां से यह लोग दोनों वाउक करना चाहते हैं दोनों वाउक कर रहे हैं और दोनों भीप्रीदिसा में एक्स और य इस्टार्ट वाउकिंग फ्रॉम एपॉइंट जीरो एक्स वाउक इन दनौर्थ यह नौर्थ में एक्स बोलता है मैं नौर्थ में जाओंगा ठीक है उसके बद क्या था एड़ और यसाउथ के डारेक्श कुल रहे हैं कॉनों फास फास केलों जाने कि बोल रहा है कि तुर ऐस्ट उपकृल अस तो घुंटी मेट्रे ऊजो क्या कर रहा है एज हए द या डो और किलो मेटर और यह यह चीरणा रूट के लोगा प्राइप में है को है तो दो क्या कर रहा है इस्त के साइड मोड़े हुए अवोस्सक्राइब प्षोच लिया है। एक्स होगा यहां पे यह ओगा तो इनका निकालना है तो यह दोको पांच प्लस पांच कितना हो गया यह जो दूरी आए गया वो कितना किलमेटर की आएगी यह जो आपका अंसर है और आप्शन नमबर तो यानिकी 10 किलमेटर हो जाएगा बहुत इसंपल को उसन था अगले को इस में त्यातर किया करता। cycle करता है, 1 km North में, ठीक है, चलिया, मैं यहाँ पर एक ठाइदा हूं, एक आदमे है, जो North के side, North के side कितना जाता है, 1 km, ठीक है, उसके बाद he turn to his right, right में मूलता है, 3 km, कितना, 3 km, यह 1 है, 1 km, 3 km, and again turn right, नीचे कितना? 5 km, 5 km आ गया, यानी एक इधर हो गया और 4 नीचे आए, ठीक है नीचे वह ला कितना है? 4 km है, ठीक है? अब कोजिचन क्या भूच लिया है? how far and which direction मतलब कौन से direction में है और कितना दूरी पे है कहां से किसका पूछा है he is from starting point is he from the starting point यानि ये person कहां पे है यहां पे है और starting point आपका यहां पे यानि ये वाली दूरी और direction आप से पूछा हुआ है तो इसको क्या करना है पहले ट्रिंगल कंप्लिट कर ले ना है तो ये 3 किलो मिटर आपका हो जाएगा और ये आपने 5 आया था जिसमें से 1 माइनस हो जाएगा तो बचा हुआ 4 होगा ठीक है बचा हुआ 4 है 1 3 है तो मैंने अभी इसके पहले बताए 3 और 4 का डेटा आपको दिया है सब डारेक्शन होगा इसके नजरे से दोके गए तो चार लाइन बना लो चार क्या यहाँ पर आठ बनानी पड़ेगी क्योंकि ये सब डारेक्शन में आएगा तो ये वाली सब डारेक्शन कौन से लाइन जारी है भाई ये जारी है आपका साउथ इस्ट यानि कि साउथ इस्ट किस में है ये वाले आपसान नमबर टू आपका क्या होगा आपका राइट एंसर हो जाएगा ठीक है चलिए समझ में आया सिंबल साथा एक आदमी था वो एक किलोमेटर स्वरी नौर्थ में गया टैन राइट लेता है तीन किलोमेटर जाता है उसका वाट टैन राइट लेता है पांच किलोमेटर नीचे आ जाता है अब आपसे पूछ रहा है कि वो आदमी कितना दूरी पे है और कौन से डारेक्शन पे है तो पाथा गुरस थेरी निकालना था एक डेटा तीन का ये था है और किलोमेटर ओ डारेक्शन आपको पता हुआ चलते हैं कौन नगर आठ पर कौन नमबर aट ये आपके सामने रहा है है यह रहा कौन नमबर aट कुटुसंग क्या है सुनिल वाज फेसिंग śंरी जो है वह इस इस मी फिशिंग करना यह दो अपने पासा गया दिकली कोशन इस्ट में फिस्ट कर रहा है यह मालोग हम लोग चार डारेक्शन बना रहे हैं ठीक है चार डारेक्शन हमने बना दिया अब वह बोला है कि पहले वह इस्ट के डारेक्शन में फिस्ट कर रहा था इसका डारेक्शन कौन सा है यह वाला अब इस्ट में वह फेस कर रहा था उसके बाद क्या बलता है 100 डिग्री एन 145 डिग्री अब देखो इसके लिए सबसे सिंपल तरीका में आपको बताता हूं इसको कैसे कर सकते हैं आसान भासा में जब भी डिग्री वाली बात आएगी तो उसमें देखो दो टाइप का मुवम पांच किलमेटर कहां पर आना है पीछाना है बस दोई डारेक्शन या तो आगे सकते हो या पीछे जाल सकते हो तो अल्टीमेटली आपको पूछ लिया जाये कि आप कहां पर हो घर चे तो आप बोलोगे ना कि 10 गया था पांच वापास आ गया तो मतलब घर चे अभी आप पर रहा गया है अगर आप से कोई पूस्ष आप कहां पर यह है तो आपके आओ है् स्था 100 Degree in the Clockwise यानि किसेद ऑग है और उसके बत क्या है 145 एंटी क्लॉक वाइ और main face कहाँ पे था main face उसका east में था अब इसमें cut pit कर दो clock anti clock remaining क्या बचेगा जो ज़्यादा होगा उसी का बचेगा यानि 45 बचेगा किस में anti clock किस के जाना है east के जाना है तो east कहाँ पे होता है यह east है तो anti clock wise 45 तो यानि यह सब direction क्या होगा north east कहाँ पे हो जाओगे नौर्थ east सव बोला होग जाना है 145 anti clock जाना है तो आप ultimately सव आगे जाते फिर पीछे आते तो माइनस कर तो पहले ही से 45 आपके पास बचेगा जो कि लास के मूमन करने जाना anti clock wise आपका कितना हो गया 45 यानि कि आपका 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 नॉमबर और ते लिए अगला कोशन गरते हैं नंबर 9 three इफ साओट एस्ट विकम नॉर्थ एस्ट सिम यह कोशेन न ओपका रिपीट कूछा जा रहा है इस चार्ट ऌंच है्गां आता चर्णक कैंफ शाओट एस्ट विकम नॉर्थार आपका नॉर्था उस्ट बिकम वेस्ट and direction change similarly मतलब इसी तरह direction change होते जा रहे है तो आपको पूछा है what is become east क्या हो जाएगा ठीक है चलिए पहले इसको रफ कर लेते हैं आप बताईए अगर आपको answer आ रहे तो comment करिए और हाँ अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे चैनल को लाइक करिए subscribe करिए और यह वीडियो आप अपने दोस्तक share कर सकते हैं ताकि उनको भी यह concept पूरी तरह clear हो सके ठीक है चलिए अब तो इसने कहा वोलाए यह मान के की चलो जाओ डरेक्षन ठीक है यह इस्ट है यह वेस्ट है यह नोर्थ है यह सौथ है नॉर्थ हीस्ट e शाओ थीस्ट गर्षаний Testament शाओ टुने स्विश्ट नॉर्थ वेस्ट है इतना समय नारा सबको अब प्लफ राए हो कि इफ साउथ एस्ट यानि कि यह वाला स्टाउथीश्ट बिकम नॉर्थ यानि यहां बोल रहा है कि नॉर्थ अगर हो जाए यानि इस चीज़ को ऐसे गुमा दो यानि कि कितना डिगरी गुमाना है 45, 90, 135 यानि कि 135 डिगरी किसी चीज़ को clockwise गुमा दिया गया है इस डारिक्शन को क्या किया गया है 135 डिगरी clockwise गुमा दिया है ताकि North जो है गोम के किदर आ गया South East की जगह पर आ गया तो North East पीकम वेस्ट यानि North East यह देखो North East क्या हो जाएगा उसमेलर इसमें भी उतनِ का हिगाप है 45, 45 यह पीछे से आकर उसके पीछे आ जाएगा क्लाक वाइज मूव करेगा ये कितना वन थर्टी फाइड इगरी तो नॉर्थ इस्ट की जगह पर वेस्ट आके बैट जाएगा अब आप से पूछ लिया है कि वर्ट इस्ट पिकम इस्ट क्या हो जाएगा इस्ट की जगह पर कहुन आएगा तो इसके पीछे वाला कौन सा है है कि नॉर्थ वेस्ट वन थाटीफाई डिग्री क्लॉक वाइज किस दिसको मूव करेंगे ताकि वह इस्ट की जगह पर आ जाएगा तो इस्ट की जगह पर का आएगा नॉर्थ वेस्ट यानि एंसर आपका क्या हो जाएगा नॉर्थ वेस्ट ओप्शन नमबर पोर यह राहूल इस फेसिंग इस डारेक्शन ही टर्ण 900 एंटी क्लोक वाइज देन टर्ण वन एट अट्रसो क्लोक वाइज विच डारेक्शन इजी फेसिंग नाएज देखो इसमें हो सकता है कि एक जीरो एक्स्टा बढ़ गया होगा नाइटी डिग्री वोन एटी डिग्री तो फिर तो बहुत सिंपल है बट यहां पे 900 और 800 है फिर भी हम लोग इसको करेंगे यहां पे ध्यान दो क्या बोला है एक क्लॉक वाइज दूसरा एंटी क्लॉक वाइज देटा अपने को क्या करना है पहले लिख लेना है लिख के लो पहला है क्लॉक वाइज नहीं पहला एंटी है एंटी पर कितना है 900 और क्लॉक पर कितना है डबा ले सीधा मैंने क्या बोला कट कर दो एक्ष्टा कौन सा बच्छेगा क्लॉक में बच्छेगा कितना नौस है अब प्रेस कौन से डारेक्षन में है प्रेस बोला हुआ है इस्ट में अब 90 कि यह बंदा लगता है कि चकरी पर किसी बैड गया है क्या गोंते खुमन नौसव डिगरी घुंवे गा तो कुस करना नहीं है । इस यह गर ना पूला जो होता है वह ठीकष्टी ख एक ट्रीक य। अक सिस्ट की होता है तुरी से 2.5 360 से इसको डिवाइड कर देंगे ये 00 कट जाएगा इसका होगा 2.5 टाइम जाएगा 2.5 का मतलब क्या होता है कि 2 चक्कर गुमा और आदा चक्कर यानि की धाई 180 डिग्री सिंबल सी अगर बात करें तो 180 डिग्री क्या किया है एक सिटा को महोगा कौन से साइड क्लॉक वाइज तो क्लॉक वाइज 180 डिग्री और घूमा दो इसको कौन से डारेक्षिन में पहुच जाएगा अगर इस्थ में है तो उसका हो जाएगा वेस्ट यानि कि यहां पर क्या होगा वेस्ट जो है वो आपका राइट एंसर होगा , शमल्या नहीं तो अगर आपको बना के चेकर नहीं तो यह देखिए बना लीजए अ अ अ अब दिखिए कोन से साईड ता, इस्ट में था इस्ट से एक चक्कर मारा 360 डिग्री फिर दूसरा चक्कर मारा तीन सो साथ डिगरी कितना हो गया गजटी सब्सक्राइब गजटीज अब दिन कितना बचाए तुम को शुरी नौश एक सो असी और जाने के बाद क्या हो जाएगा यह नौश जाएगा तो यह वन एक टी लास का मुवमेंट तो अभी यहां से मोगो कि कहा पर आया वो होगा ठीक है तो एंसर आपका वेस्ट होगा अगर यह कोशन सही है तो ठीक है अधर वाइज अगर 98 सुरी 90 और 180 का रहेगा तो सिंपल सी बात है 90 और 180 में मानिस करोगे 90 बच्छेगा 90 कितना आएगा इस दे 90 आप सा जाओगे तो साउथ में एंसर आपका जाएगा ठीक है नमबर इलिए होन देखते हैं लास्ट कोशन आज के लिए यह है सेडो की बेस्पर कोशन है बहुत ही सिंपल कोशन क्या लिखा है वन यूनिंग विपोर संसेट तू फ्रेंड रेसमा एन सीमा वेर टॉकिंग टू इच अदर फेस टू फेस इस इस माशेडो इस एक्जेक्ल अब टाइम कौँ सा यूनिंग का टाइम है तो फिर अभी देखो यहां पर खड़ा है कौन किस का दिया था अपने को रेसमा कर तो यह समझ लो है तो यहां से उसको सेडो संका लाइट आएगा तो इसका सेडो जो है लगबग इस साड जाएगा ठीक है अब क्या हो रहा हुए कों से साड है ऊआ हो से डोइक्लिन पर और इस साइट से वह खड़े होगा तो यानि की इस साइट से वह. में असका साइट है और फेश तू फेस करा है और उसकीक्त yes सीमा सीमा यहां पर कड़ी है उसका फेस यहां पर है फ्रेंट इधर है तो फ्रेंट इधर है तो पैक उसका पीछे के साइड होगा फ्रेंट इधर है तो इसका राइट साइड अपोजित होगा इसका अपोजित हो जाएगा और इसका लेफ्ट इधर हो जाएगा तो यह कौन ह सीमा है, ठीक है, दिख रही है उपर आ यह वालगा है यह दिख रही है यहां तक ठीक है अब इसका फ्रक्ट इसका फ्रेंट दोनों ऐसे स्था करें आपको data मिल गया तो समने बाले का साउथ डायरेक्शन में उसका फेस होगा एक चीज मैं आपको बता दूँ इस टाइप का जो पोश्चन आता है सेडों के बेस पर कोश्चन दो ही आता है या तो मौनिंग का या तो इनिम का मौनिंग में आएगा सबसे सिंपल में फॉर्मुला बता दो रहो कभी भी आपका यह इसाइड निकलेगा क्योंप कि इसके साहड उपर रहते हैं तो उसका सेडों सट भागे ग каж मैं टीके always % बना कि यह मॉर्णिंग का सीन हो गया यहीं जब योनिंग वाली सीन आती है तो कैसे बन जाती है यह एल एल का टाइप बन जाएगा यानी सथान आपका यहां पर ठीक है पस इतना ही यह आत्मी कि खड़ा है ये उसका परचाहिए जा रहे है तो तो जिस्त पर चाहिए जा रहा है उसी के बीच में अपने को डेटा लिखना रहा हैं वह है इन Middle ठाइम नर्थ के साइट इसका फ Krant होगा तो उसे केस में राइट लेट ऐसे होता है राइट लेट अपोजीत वाला कब होगा जब इसका फ्रेंट इस साइड होगा समझ रहो इसका बैक आइप पीछे हो जाएगा इसका बैक आइप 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 बाकी सारा चिश्коїस में नौर्थ उकर रहता है था चूर्ज नीड है उस साइड इसन से हैं इस बंदेगा पुछ फंदे का मौनिंग में फूछ इसको किसी इसने मों करा में M बहुत सिंपल सा और बिल बैंक है एफ और बादो क्या ठीक है और बी एल और एफ को याद कर लीजिए बाकी एक डेटा जैसे आपको यहां पे बोला हुआ था कि मालों किसका बोलता है जा रहा है सामका है तो सामके टाइम पर यहां एफिगर बनाया ने सिमा के बाद मौन हो गया तो अभी अब किसी का भी कूछ है आप से सिमा का किहतर है रयाइट किदर रेष्मा का रइट की दर है रेष्मा का रहे है जो कोई पूछें आपके पास हर एक डेटा पड़ा हुआ है आप कोई भी सवाल पूछें आपके पास जवाभ ले के बहुत ही सिंपल कंसेप्ट और बहुत ही यूनिक है यह आपके पास किसी के हांसे नहीं मिलेगा ये डिटा ठीक है चलिए आज के लिए इतना ही बाकी हम लोग नेक्स लेक्चर में करेंगे कोई दूसरे टॉपिक्स का ठीक है तब तक के लिए आप क्या करिए टीडिये लर्निंग को आप सब्सक्राइब कर लेजिए उसको लाइक करिए अगर आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को दूसरों तक भी पहुचाईए ठीक है धन्यवाद